अस्सलाम वालेकुम। जी सिक्स क्लास आप लोग अपनी साइंस की बुक्स ओपन करें, पेज नंबर सिक्सटी नाइन। आज हम लोग पढ़ेंगे कि water as a universal solvent हमने प्रूव करना है कि पानी जो है वो एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट है कि नहीं है, ये हमने प्रूव करना है। हम लोग देखते हैं most of the things dissolved in water easily कह रहे हैं कि बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो आसानी के साथ पानी में हल हो जाती हैं। We can that water is very good solvent इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि पानी एक बहुत अच्छा सॉल्वेंट है क्योंकि हर चीज़ इसमें हल हो जाती है। Sugar, rock salt and sodium sodium bicarbonate मेथा, मीठा सोडा जिसे हम लोग कहते हैं ईटीसी डिजॉल्व्ड इन वाटर कह रहे हैं कि जैसे कि चीनी नमक, सोडियम बाइकार्बोनेट और जो मीठा सोडा वगैरह पानी में हल होते हैं। Milk alcohol, lemon juice, vinegar and apple juice dissolved in water. कहते हैं कि जैसे दूध, अल्कोहल, लीमू का रस, सिरका और सेब का जूस पानी में भी हल होते डेफिनेटली होते हैं। The food we eat from the solutions in the body and then absorbed in the blood. कहते हैं कि हम जो खाते हैं वो जिस्म में जो सॉल्यूशंस बनाती और फिर खून में जज़ब होती है। Many harmful substances are produced in our body. These substances dissolved in water and excrete as urine and perspirations. कहते हैं कि हमारे जिस्म में बहुत से जो नुकसानदेह मरकबात पैदा होते हैं, ये मरकबात पानी में हल होकर पेशाब और पसीने की शक्ल में खारिज होते हैं। ठीक है कि मतलब हमारे बॉडी में बहुत से ऐसे मरकबात हैं ना नुकसानदेह जो हमारे बॉडी के लिए ठीक नहीं होते, तो ये किस सूरत में हमारे जिस्म से खारिज होते हैं? पेशाब की सूरत में, और जो गर्मियों में पसीना आता है उसकी सूरत में हमारे जिस्म से ये खारिज होते हैं। समझ आ गई कि ये सारा वही सिस्टम बता रहे हैं ना कि पानी जो अपने अंदर चीज़ों को हल करता है। इसके बाद है plants absorb minerals from the soil that are dissolved in water. कहते हैं कि जो पौधे मिट्टी से पानी में हलशुदा नमकियात हैं वो जज़ब करते हैं। Oxygen gas dissolved in water, oxygen gas पानी में हल होती है। इट कीप्स एक्वाटिक एनिमल्स, ये आबी जो पौधे हैं उन्हें खुराक बनाने के लिए उनमें आबी जानवरों को ज़िंदा रखती है, जो पानी में ऑक्सीजन होती है वो। उसके बाद कह रहे हैं carbon dioxide glass also dissolved in water aquatic plants and this dis dissolved carbon dioxide to make food. इसके बाद कह रहे हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है भी पानी में हल होती है, आबी पौधे खुराक बनाने के लिए इसमें हलशुदा कार्बन डाइऑक्साइड को इस्तेमाल करते हैं, लिहाजा हम कह सकते हैं therefore we can say that water is not just a solvent but a universal solvent. इसलिए हम कह सकते हैं कि पानी सिर्फ सोल्यूट सॉल्वेंट ही नहीं बल्कि एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। क्यों? हमने ये पढ़ लिया है कि पानी हर चीज़ को अपने अंदर सॉल्व कर ले, मतलब कि हल कर लेता है।
डिज़ोल्व कर लेता है। जैसे कि नमक, सोडियम, हमने सारा कुछ ये पढ़ा कि पानी के बगैर कुछ भी नामुमकिन नहीं है, इसलिए हम कह सकते हैं कि पानी बहुत ही अच्छा यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। आज आप लोग का सिक्स क्लास क्वेश्चन यही है कि prove that water is universal solvent. हमने प्रूव करना है कि वाटर यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। अभी हमने ये सारा पढ़ा है, ये आपका क्वेश्चन है और इसका आंसर यही है जो अभी हमने पढ़ा है। आप लोग यहाँ से करेंगे कि most of thing dissolved in water, के पानी में बहुत सारी चीज़ें हल होती हैं। यहाँ से यहाँ तक आप लोग फुल ये पूरा पैराग्राफ करोगे, यही इसका आंसर है कि prove that water is universal solvent, ये इसका आंसर है। आप लोग यहाँ स्टार्ट से यहाँ तक करोगे, ये इसी क्वेश्चन का आंसर है। आप लोग इसे अच्छी तरह करें और अपनी कॉपीज़ पे राइट करें और इसे अच्छी तरह याद करें।